तुलसी सोनी तीन दशकों से भी ज्यादा समय से power lifting, body building games में जुड़ी हुई हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बनाने के बाद वर्तमान समय में पावर लिफ्टिंग जैसे गेम से जुड़े खिलाड़ियों का बेहतर मार्गदर्शन करने में उनकी सहायता करते हैं। पावर लिफ्टिंग के अलावा शतरंज में भी इनकी खासी रुचि रही है। तुलसी सोनी कई अंतर्राज्यीय प्रतियोगिताओं का दुर्ग में आयोजन कर चुके हैं। विभिन्न प्रतिभाओं के धनी तुलसी सोनी गायन के क्षेत्र में भी अपनी अलग पहचान रखते हैं। विभिन्न क्षेत्रों में महारत हासिल करने वाले व्यक्तित्व से हम आज रूबरू होंगे।
नमस्कार दर्शकों, आज हमारे बीच ऐसी शख्सियत है जो अनेकों प्रतिभाओं के धनी हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ तुलसी सोनी सर की। ये एक अच्छे खिलाड़ी भी हैं, साथ ही अच्छे गायक हैं और अन्य ऐसी कई प्रतिभाएं जो हैं इनमें कूट कूट कर भरी हुई है। अपनी कुछ प्रतिभा ये हमारे साथ आज साझा करेंगे। बॉडी बिल्डिंग हो या पावर लिफ्टिंग हो या फिर गायन, इसके क्षेत्र में अपना लोहा मनवा चुके तुलसी सोनी सर का मैं स्वागत करती हूँ। सर, आपका स्वागत है।
नमस्कार, धन्यवाद। आप आपके चैनल के सभी दर्शकों को मैं हाथ जोड़कर अभिवादन और उनका स्वागत करता हूँ।
सर सर, आप खेल विधा से जुड़े हुए हैं। आपने पावर लिफ्टिंग और बॉडी बिल्डिंग और काफ़ी क्षेत्र में अपना योगदान दिया हुआ है। तो खेल और गायन दो अलग-अलग विधा है, इसमें अपने आप को कैसे आप वो कर सकते हैं आत्मसात?
देखिए, दोनों विधाएँ निश्चित तौर से बहुत अलग-अलग है, दोनों का एक दूसरे से कोई सामंजस्य नहीं बैठता। मगर फिर भी एक आदमी में अपना जो शौक़ होता है किसी भी खेल के प्रति, किसी भी अपने शौक़ को पूरा करने के प्रति जो जुनून होता है, तो एक ऐसा बचपन से जुनून, चूँकि मैं ऐसे मोहल्ले में रहा हूँ, मेरा बचपन ऐसे मोहल्ले में रह के बीता है जहाँ पर दुर्ग शहर का ही नहीं पूरे छत्तीसगढ़ का एक बहुत ही पुराना अखाड़ा, जिसे पुराने सीनियर हमारे खिलाड़ी बताते हैं कि लगभग सवा सौ साल पुराना ये अखाड़ा है, जो जय हनुमान व्यायामशाला के नाम से स्थापित है दुर्ग शहर में। तो वहीं मेरा जो पीछे स्कूल है तिलक स्कूल, वहीं पे मेरी प्राथमिक शिक्षा हुई। तो चूँकि स्कूल से लगा हुआ अखाड़ा था तो वहाँ पहलवानों को वर्जिश करते हुए और आते आते देखकर एक मन में इच्छा जागृत हुई कि अपने शरीर को बलिष्ठ बनाने के लिए और अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए व्यायाम एक बहुत ही आवश्यक चीज़ है। तो उस प्रकार से मेरा रुझान उस व्यायाम के प्रति हुआ और मैंने अखाड़ा लगभग उन्नीस सौ बयासी तिरासी से जाना प्रारंभ किया। तो इस तरीके से मेरा उस व्यायामशाला में जाने का कार्यक्रम प्रारंभ हुआ।
सर, अभी आपने अखाड़ा के बारे में बताया, पावर लिफ्टिंग से भी आपने काफ़ी अपने हुनर आजमाए हैं।
जी।
ये दोनों जबकि हालांकि आते एक ही कैटेगरी में हैं, लेकिन कहीं ना कहीं दोनों को विभाजित किया जा चुका है, अभी विभाजित कहलाते भी हैं।
हम्म। जी।
तो इसमें आप अपनी क्या वो मानते हैं, कैसा अपने आप को ढाला इसमें आपने?
जैसे कि अखाड़ा हमारे भारतीय कुश्ती का जो एक मूल स्वरूप होता है, हमारी भारतीय जो कुश्ती है, जो दंगल में खेली जाती थी, जिसमें पहलवान अपने दांव पेच का ज़ोर आजमा कर अपनी प्रदर्शन करते थे और अपने शक्ति का आजमाइश करते थे। तो वो एक विधा का जो यहाँ पर दुर्ग शहर में अखाड़ा है तो उसके लिए उसका नाम अखाड़े के रूप में उसको माना जाता है और वहाँ पर देसी स्टाइल से ही कुश्तियाँ करके पहलवान अपना ज़ोर आजमाइश करते थे। समय जैसे जैसे बढ़ते गया नई नई तकनीकें आती गई इस क्षेत्र में भी और विभिन्न रूप में इसका नया रूप हम देख रहे हैं, जैसे पावर लिफ्टिंग है, स्ट्रेंथ लिफ्टिंग है, बॉडी बिल्डिंग में भी बहुत सारे खिलाड़ियों का रुझान होते जा रहा है। तो ये समय के चलते चलते ऐसे उस मूल रूप से ये इस तरफ़ से आकर्षित, इस तरफ़ से बढ़ने लग गई है ये इस क्षेत्र में लोगों के रुझान। तो ये नया एक रूप है बॉडी बिल्डिंग, पावर लिफ्टिंग और स्ट्रेंथ लिफ्टिंग, तो जो उस देसी कुश्ती के स्टाइल से बिल्कुल अलग है ये।
सर, आप खेलों की विधा में चेस को भी काफ़ी आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे चुके हैं और राज्य स्तरीय हो या फिर राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिताओं को भी आपने काफ़ी अपनी देख रेख में आगे बढ़ाया है।
जी, ये मेरा सौभाग्य है कि खेल मेरे जहन में है, मतलब खेल के प्रति मैं अनायास ही आकर्षित हो जाता हूँ। जैसे कि पावर लिफ्टिंग और बॉडी बिल्डिंग तो मेरा शुरू से बचपन से शौक़ रहा ही है और उसी पीरियड से मैं शतरंज खेल से भी जुड़ा हुआ रहा हूँ और लगभग उन्नीस सौ पंचानवे से मुझे याद आ रहा है कि हम दुर्ग शहर में दुर्ग जिला शतरंज संघ के तत्वावधान में एक बहुप्रतीक्षित ट्रॉफी जो होती है जलाराम ट्रॉफी, जिसका आयोजन हम उन्नीस सौ पंचानवे से करते आ रहे हैं। ये ऐसी एक बहुप्रतीक्षित शतरंज के क्षेत्र में कामयाबी हासिल की हुई ट्रॉफी बन चुकी है, जिसका इस क्षेत्र ही नहीं बल्कि पूरे संपूर्ण छत्तीसगढ़ का, उस समय तो अविभाजित मध्य प्रदेश के भी खिलाड़ी यहाँ पे आते थे। इसमें मैं अगर आपको बताऊँ कि एक बहुत बड़ी उपलब्धि हमारी रही है कि रफ़ीक खान जी भोपाल के जो खिलाड़ी हैं, जिन्होंने माल्टा चेस ओलंपियाड में भारत के लिए पहला रजत पदक जीता था, वो भी वर्ष 2003 में हमारे द्वारा आयोजित इस जलाराम ट्रॉफी में जब हमने मानस भवन में प्रतियोगिता आयोजित की थी, उन्होंने भी शिरकत की इस प्रतियोगिता में। तो हमारे लिए बड़े सौभाग्य की बात है कि उस मुकाम को हासिल करने वाले खिलाड़ी जो कि अविभाजित मध्य प्रदेश के खिलाड़ी रहे हैं, अभी आज हमारे बीच में नहीं है वो, मगर ये हमारा सौभाग्य रहा कि हमने ऐसे खिलाड़ियों को भी हमारी प्रतियोगिता में शामिल होते हुए देखा है। तो शतरंज के क्षेत्र से भी मेरा लगाव रहा है, खेलता भी रहा हूँ मैं। और इस क्षेत्र में मैं आपको बताना चाहूँगा कि शतरंज को मध्य प्रदेश से लेकर आज छत्तीसगढ़ में भी अगर इस क्षेत्र में स्थापित करने में किसी का योगदान रहा है तो हमारे महनी खिलाड़ी, हमारे बहुत ही आदरणीय, मैं उनका नाम लेना चाहूँगा, छत्तीसगढ़ प्रदेश शतरंज संघ के महासचिव आदरणीय विनोद राठी जी, जिनके अनथक प्रयासों के कारण ही ये चेस जो है आज छत्तीसगढ़ में अपना नाम बनाए रखा हुआ है और दिनों दिन आगे बढ़ते जा रहा है। उनके कुशल नेतृत्व में, उनके कुशल मार्गदर्शन में हम इस क्षेत्र, इस खेल को बहुत ही आगे तक ले जा चुके हैं।
सर, आपने भी शतरंज की बात की, इसके पहले आपने अखाड़े के बारे में बताया, उन्नीस सौ बयासी से इसमें सक्रिय हैं।
जी। जी।
पहले का जो अखाड़ा, बॉडी बिल्डिंग या पावर लिफ्टिंग था, अब वो आज फुहड़ता में एक अपना वो बनाते जा रहा है, इसको फुहड़ता से लिया जा रहा है, इसके बारे में आप क्या कहें?
निश्चित तौर से मैं कहूँगा कि उसके आयोजन के रंग रूप में, उसके आयोजन के स्तर में बहुत हद तक बदलाव आया है। फुहड़ता थोड़ा सा मैं शब्द कहूँगा कि अनुचित हो रहा, मगर फिर भी हाँ, इसलिए हम कह सकते हैं कि जब शुरुआत में प्रतियोगिताएँ होती थी और खिलाड़ी इस क्षेत्र में अपना वर्चस्व दिखाते थे, भाग लेते थे, उस समय की सादगी और आज के आयोजन में जो वृहद स्तर रूप में जो देखने को मिलता है, उसमें निश्चित तौर से बहुत अंतर है, जो कहीं ना कहीं आज के हालात में लगता है कि ये फुहड़ता की ओर जा रहा है, क्योंकि इसमें म्यूजिक और बाकी चीज़ों का भी जो शामिल हो जाना और आ, मैं कहना नहीं चाहता खिलाड़ी लोगों को नशे से दूर रहना चाहिए, मगर फिर भी खिलाड़ी लोग जो है ना किसी न किसी प्रकार का नशा पान करते हैं और उसके बाद वो इस प्रतियोगिता में उतरते हैं, इसलिए थोड़ा बहुत स्तर जो है इसका गिर रहा है, जिसे हम फुहड़ता का नाम दे सकते हैं।
इसके साथ ही आप एक एक और कला आप में कूट कर भरी हुई है, आप एक अच्छे गायक भी हैं और कई सारे आयोजन प्रयोजन गाने को या गायकों को आगे लाने के लिए करते हैं। अभी आप देश की आज़ादी के पर्व और गणतंत्र दिवस पर जो प्रस्तुति देते हैं, इस वर्ष गणतंत्र दिवस पर क्या प्रस्तुति है आपकी तरफ से?
देखिए, मैं छत्तीसगढ़ मंच दुर्ग में हमारी एक ऐसी सामाजिक और सांस्कृतिक कार्यक्रमों वाली एक संस्था है जिससे मैं जुड़ा हुआ हूँ और इस संस्था के माध्यम से हम शहर में विभिन्न प्रकार की सांस्कृतिक गतिविधियों का आयोजन करते आ रहे हैं। कोरोना काल के कारण बीच में एक आध वर्ष के लिए गति थोड़ी सी थम सी गई थी, मगर फिर भी हम दुर्ग शहर के उभरते हुए कलाकारों को एक मंच प्रदान करके उन्हें अपनी प्रतिभा को आगे लाने के लिए एक ऐसा अवसर देते हैं जिससे वे अपनी प्रतिभा के माध्यम से दुर्ग शहर में, प्रदेश में और प्रदेश के बाहर भी अपना नाम बनाए रखे हैं और बनाते भी जा रहे हैं। दुर्ग शहर के हृदय स्थल पुराने बस स्टैंड में हम संगीत का एक आयोजन करते हैं, जिसमें राष्ट्रभक्ति के गीतों के साथ साथ कुछ बेहतरीन पुराने फिल्मी नगमों का भी हम मंचन करते हैं। हमारे बाल कलाकार जो हैं, जो किसी प्रकार से प्रोफेशनल नहीं हैं, वे ये स्वयं संगीत की शिक्षा ले रहे हैं और
तो इसका उद्देश्य क्या लेके चलते हैं सर?
इसका उद्देश्य लोगों का स्वस्थ मनोरंजन करना। आज हम देखते हैं टीवी के माध्यम से बड़े बड़े चैनलों में बहुत बड़े बड़े कार्यक्रम होते हैं, रियलिटी शो होते हैं, जहाँ पर तक पहुँचने में बच्चों को आ, मदद भी नहीं मिलती या वहाँ तक पहुँचने का मार्ग भी प्रशस्त नहीं होता। तो हम कम से कम स्थानीय स्तर पे लोगों को एक ऐसा मनोरंजन प्रदान कर सकें जिससे लोगों को गीत संगीत के प्रति रुचि बनी रहे, वो इस प्रतियोगिता में जाने के लिए उनको एक रास्ता बने, उनको पब्लिक को फेस करके गाने की जो एक झिझक होती है। आप बाथरूम सिंगर बहुत हो सकते हैं, हर कोई एक सिंगर है जिसमें गीत संगीत के प्रति रुझान होता है, मगर जब पब्लिक को सामने देख के वो गाने गाते हैं तो झिझक जाते हैं, उनमें एक अजीब सी शर्म महसूस होती है, अजीब सी झिझक होती है। जब माइक हाथ में आता है और सामने पब्लिक बैठी होती है तो बोल नहीं पाते। तो एक उद्देश्य होता है कि हम बच्चों को इस तरीके से सामने पब्लिक के गवा के उनके मन की जो झिझक है उसको दूर करें, मंच में उनको स्थान देकर, ताकि वे जब पब्लिक को सामने देखें और लय में और सुर ताल के साथ गाएं तो उनका आत्मविश्वास जो बढ़ता है।
ग्रैंड एशियन न्यूज़ के दर्शकों को अपना चंद लाइन जो आप अभी गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पे प्रस्तुत करेंगे या करवाएँगे, चंद लाइन सुना दें।
चूँकि अब हमारा गणतंत्र दिवस बहुत ही नज़दीक है, 26 जनवरी आ रही है और एक बहुत ही बेहतरीन संगीत का आयोजन हम करने जा रहे हैं छत्तीसगढ़ मंच दुर्ग के माध्यम से, हर वर्ष की तरह। जो ये आयोजन हमारा नगर निगम के सहयोग से हमें होता है। हम इसके अलावा अपने साधनों से लता जी का, रफ़ी जी का, किशोर जी का, मुकेश जी का, ऐसे हमारे देश के जो बेहतरीन गायक हैं उनके भी लिए हम आयोजन करते रहते हैं उसी स्थान पर। और हमें शहर की जनता का भरपूर सहयोग, वो वहाँ पर आके गानों को सुनते हैं और हमारे कलाकारों की वाहवाही करते हैं, ताली बजाकर उनका हौसला अफजाई करते हैं। तो ये हमारे अपने स्वयं के आयोजन होते हैं। मगर ये राष्ट्रीय तौर के जो दो आयोजन हम करते हैं उसमें हमें नगर निगम का सहयोग पूरा प्राप्त होता है और वो अभी 25 जनवरी की संध्या हम यहाँ पर आयोजन करने जा रहे हैं। बड़ी खुशी है। और अब शहरवासियों के लिए और इस देशवासियों के लिए मैं दो लाइनों में सिर्फ यही कहूँगा, जो देशभक्ति से ओतप्रोत ये कार्यक्रम होगा उसमें यूँ तो कहने को बहुत सारी बातें हैं, मगर अब चूंकि जैसे आपने कहा कि गाने के माध्यम से इसको बताऊं मैं, तो देश प्रेमी फिल्म का एक बेहतरीन नगमा मुझे याद आता है। आपस में प्रेम करो देश प्रेमियों, मेरे देश प्रेमियों, आपस में प्रेम करो देश प्रेमियों, नफरत की लाठी तोड़ो, लालच का खंजर फेंको, जिद के पीछे मत दौड़ो, मेरे देश प्रेमियों, आपस में प्रेम करो देश प्रेमियों। धन्यवाद।
बहुत खूब, बहुत खूब, आपने तो एकदम मंत्रमुग्ध कर दिया, लगा सुनते ही रहें।
वाह वाह वाह, धन्यवाद, thank you.
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे तुलसी सोनी सर, कई प्रतिभाओं के धनी, खेल विधा हो, अखाड़ा विधा हो, बॉडी लिफ्टिंग हो या फिर गायन, इन्होंने अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया है। अपने कुछ अनुभव हमसे इन्होंने साझा किए हैं। तो हमारे साथ बने रहिए और ऐसी शख्सियतों से मिलते रहिए। नमस्कार।